Chairman, sir, Manipur has always been a very sensitive issue for all sections of this House.
20 जुलाई से शुरू हुए संसद के monsoon सत्र में विपक्षी दल लगातार हंगामा कर रहा है। मणिपुर हिंसा को लेकर विपक्ष अभी भी पीएम मोदी के बयान की मांग पे अड़ा है।
The government has been very proactive in its actions, and right from the day one.
ऐसे में विपक्ष लगातार सदन में 267 नियम के तहत मणिपुर पर चर्चा की मांग कर रहा है, जिसका जवाब केंद्रीय मंत्री पीयूष गोयल ने दिया और कहा कि पहले दिन से ही सरकार चर्चा के लिए तैयार है, लेकिन विपक्ष चर्चा शुरू नहीं करना चाहता है।
But I can assure you, sir, that this government from day one has been keen for a debate on Manipur. We stand with the people of Manipur. We believe that a good debate is in the interests of all sections of society and the country. I will request my senior colleagues from different parties to join me for a cup of tea, and we'll have a discussion and we'll sit and work out how the House will work, how we can make sure the House runs in an orderly fashion. There are very important bills.
इस पर विपक्ष ने आपत्ति जताई और मल्लिकार्जुन खड़गे ने कहा कि जब भी विपक्ष पीएम की बात करता है तो राज्यसभा के सभापति ही उन्हें बचाने लगते हैं।
मैं जब हमेशा मुझे आप उठाते हैं तो 2 सेकंड में फिर बिठाते हैं, तो ये बड़ा मेरे लिए बार बार ऐसा हो रहा है, ये क्यों हो रहा है मुझे मालूम नहीं। आप छोटा सा सजेशन भी नहीं मानते, प्राइम मिनिस्टर यहाँ आने दो बोले तो वो भी नहीं मानते, और Prime minister को आप इतना डिफेंड कर रहे हैं, इतना डिफेंड कर रहे हैं, मुझे समझ में ही नहीं आ रहा।
नहीं नहीं, sir, I listen to you.
कुछ सदस्यों ने
आगे लोकसभा में दिल्ली अध्यादेश पर केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने विपक्ष को खरी खोटी सुनाई। उन्होंने कहा कि नए गठबंधन को बचाने के लिए किसी भी अध्यादेश का बेकार में विरोध करना सही नहीं है।
नया गठबंधन बनाने के अनेक प्रकार होते हैं। विधेयक और कानून देश के भले के लिए लेकर आते हैं, इसका विरोध या इसका समर्थन भी देश के और दिल्ली के भले के लिए करना चाहिए। अगर हमारी राजनीति में थोड़ी स्वीकृति कम है तो सबको मिलाना है, दिल्ली का जो होना है वो हो, जितना भ्रष्टाचार होना है वो हो, मंत्री कुछ भी करे, मुख्यमंत्री करोड़ों के बंगले बनाए, मगर हम विपक्ष में रहते हुए समर्थन करेंगे क्योंकि हमें गठबंधन बनाना है। इस तरह से नहीं सोचना चाहिए।
बता दें, अब तक मानसून सत्र के विपक्ष के हंगामे की भेंट चढ़ता आया है, लिहाजा इसका फर्क संसद की productivity पर बहुत तेजी से पड़ रहा है।
देश की संसद को।